हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको eshram card के बारे में कुछ बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने eshram card बनवा लिया है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किन किन लोगों के खातों में पैसे आएंगे। दूसरा, मैं आपको बताऊंगा कि कहां कहां पर सरकार ने इस योजना का लाभ पहुंचा दिया है। और तीसरा, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपके अकाउंट में एक हज़ार रुपये आ गए हैं तो आप उनको कैसे चेक कर सकते हैं, उनका कैसे पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों, इन जानकारियों के लिए हमारे इस वीडियो को लगातार देखते रहिए। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल से जानकारी देने वाला हूं। और दोस्तों, इस वीडियो में आपको डिटेल से बताऊंगा कि किन किन लोगों के खातों में पैसे आएंगे। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कहां कहां पर सरकार ने इस योजना का लाभ पहुंचा दिया है। तो दोस्तों, यूपी में यूपी की गवर्नमेंट ने लोगों के खातों में एक हज़ार रुपये की किस्त भेज दी है और यहाँ पर बाईस करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराया था। तो दोस्तों, सरकार को कुल मिलाकर दो हज़ार रुपये की राशि उनके खातों में पहुंचानी है। हज़ार रुपये की किस्त तो पहुंचा दी गई है और अभी हज़ार रुपये की बाकी है। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी इस राशि को अपने खाते में प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको भी eshram card के लिए आवेदन करना होगा। eshram card के लिए रजिस्ट्रेशन का टारगेट असंगठित मजदूरों के लिए लगभग अड़तीस करोड़ का रखा गया है। तो दोस्तों, टारगेट पूरा होने से पहले आप भी इसमें अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। आप किसी भी स्टेट सेवा केंद्र या डिजिटल सेवा केंद्र पर जाकर इसका रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि eshram card का फायदा किन किन लोगों को पहुंचेगा। eshram card का फायदा असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को दिया जाता है। तो दोस्तों, असंगठित क्षेत्र के मजदूरों में कौन-कौन लोग आते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों, इनमें रेहड़ी पटरी लगाने वाले लोग शामिल हैं और इनमें खोमचा लगाने वाले लोग भी आते हैं। इसके अलावा रिक्शा चलाने वाले और ठेला चलाने वाले भी इसमें शामिल हैं। नाई, धोबी, दर्जी और मोची और फल सब्जी बेचने वाले भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा घर बनाने वाले लोग जैसे कि मिस्त्री, वो भी इसमें शामिल है और जो मजदूरी का काम करते हैं वो भी इसमें शामिल है। तो दोस्तों, जो जो लोग इन कामों को करते हैं उन सबको इस योजना का लाभ मिलने वाला है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी इसका रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो आप भी eshram card का रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए ताकि आपको भी इसकी सहायता मिल सके। इसके अलावा eshram card के द्वारा आपको बीमा करवाने का लाभ भी मिलता है जो फ्री होता है और कभी भी कोई दुर्घटना होने पर आपको उसका लाभ मिल जाता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके अकाउंट में हज़ार रुपये eshram card के द्वारा आ गए हैं तो आप उनको कैसे चेक कर सकते हैं और उनके क्या-क्या तरीके हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है तो आपके मोबाइल में आपको मैसेज चेक करना है कि आपके अकाउंट में पैसे ऐड हुए हैं या नहीं हुए हैं। पैसे चेक करने का दूसरा तरीका यह है कि आप अपनी जो पासबुक है उसको बैंक में ले जाकर उसकी एंट्री करके पता लगा सकते हैं। तीसरा तरीका आपका यह है कि आप बैंक में या पोस्ट ऑफिस में जाकर पता कर सकते हैं। और चौथा जो बिल्कुल सटीक तरीका है, अगर आपके पास पेटीएम या गूगल पे या कोई भी यूपीआई ऐप आप यूज करते हैं उसमें जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने बैंक अकाउंट में जितने भी पैसे आए हैं उनको चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके लिए eshram card के बारे में मैंने ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी नई नई वीडियो लाते रहेंगे और लाते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।